पोर्ट पर सोयाबीन का स्टॉक हुआ कम। दरअसल ब्राजील में एक मार्च से बायोडीजल मैंडेट 14 से बढ़कर 16 फीसदी हो गया है। यही कारण है कि सोया तेल के भाव में बड़ी गिरावट दर्ज नहीं हुई है। जानकारों का कहना है कि वर्तमान दामों में भाव ज्यादा गिर नहीं पाएंगे क्योंकि सब लोग खाली हैं और अब तो पोर्ट भी खाली हो जाएगा। केंद्र सरकार द्वारा कम शुल्क आयात अवधि एक साल बढ़ा देने से आयातकों की हाय तौबा खत्म हो गई है, जिससे पोर्ट पर अब सोयाबीन का ओवर स्टॉक समाप्त हो चुका है। पोर्ट पर स्टॉक की कमजोर उपलब्धता के कारण सीबोर्ड सोया तेल में तीन फीसद की गिरावट के बावजूद सोया तेल के भाव घरेलू बाजारों में मजबूत बोले गए हैं। हालांकि सोया तेल की कीमतों में तेजी से मांग को सपोर्ट कम मिला है, इसीलिए मौजूदा तेजी के लंबे समय तक बने रहने की आशा कम है। ऐसे में बाजार जानकार मानकर चल रहे हैं कि आने वाले दिनों में सोयाबीन के भाव में कोई बहुत ज्यादा तेजी बनती हुई फिलहाल दिखाई नहीं दे रही है। Bureau report, market times TV.